नमस्कार, मैं डॉक्टर शितांशु श्रीवास्तव हूँ, एडिशनल प्रोफेसर बाल रोग विभाग, Ram Manohar Lohia Institute of Medical Sciences. मैं uttar pradesh रेस्पिरेटरी ब्रांच की सेक्रेटरी भी हूँ और अभी ये वर्ल्ड pneumonia वीक चल रहा है जो हम पूरे प्रदेश में मना रहे हैं ग्यारह से अठारह तक। इसमें हम pneumonia के बारे में कुछ बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी आपको देंगे जो बहुत ही लाभदायक होगी। pneumonia एक ऐसी बीमारी है जिसका दर बहुत ज़्यादा है, मृत्यु दर करीब एक पॉइंट चार लाख बच्चों का है हमारे इंडिया में। तो एक ये बहुत बड़ी समस्या है जिसको हम सबको मिलके लड़ना है। तो लड़ने के लिए हमें सबसे पहले इस ऐसी बीमारी से हमें इसको पहचानना बहुत ज़रूरी है। तो pneumonia को हम कैसे पहचानें, तो कुछ मापदंड हैं जो डब्ल्यू एच ओ ने बनाए हैं। बच्चों में pneumonia हम तब कहते हैं जब बुखार के साथ बच्चे में सांस तेज़ चले और और एंड एंड या पसली भी चले। पसली चलना मतलब छाती में गड्ढे पड़ना। तो अगर ये है तो बच्चे को pneumonia है। तुरंत ऐसी स्थिति में तुरंत बच्चे को स्वास्थ्य केंद्र लेके जाएं और वहाँ उसका फ्री में इलाज, मुफ्त में इलाज अवेलेबल है। दूसरी चीज़ ये है कि ऐसे बच्चों में घर पे दवाइयाँ जो हैं घर के लिए मिलती हैं, बच्चा घर पे भी ले सकता है। तो ये बहुत ही सुविधाजनक इलाज है जो अवेलेबल है। दूसरी चीज़ ये है कि एक severe pneumonia, W H O के मापदंड के अकॉर्डिंग सिवियर pneumonia वो होता है जिसमें बच्चे आ, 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 बच्चे में उल्टी हो रही है, बच्चा बहुत सुस्त हो जा रहा है, दूध नहीं पी रहा है और उसको सांस तो तेज़ चल ही रही है साथ में। ऐसी स्थिति में भी तुरंत बच्चे को स्वास्थ्य केंद्र लेके जाना चाहिए और आ, ऐसे बच्चों को भर्ती होने की ज़रूरत है और अस्पताल में इलाज की ज़रूरत है। तो अगर हम इन दो चीज़ों का भी ध्यान रखें तो हम बहुत हद तक pneumonia को pneumonia से अपने बच्चों को बचा सकते हैं। और आपको ये जानकर बहुत ही हैरानी होगी कि N F H S five मतलब national family health survey five जो सबसे अभी रिसेंट है, इस सर्वे के अकॉर्डिंग uttar pradesh में केवल तिरसठ बच्चे ऐसे हैं जो ऐसे सर्दी खांसी पिछले दो हफ्ते में हो रहा उसके लिए वो स्वास्थ्य केंद्र जाते हैं। मतलब सैंतीस प्रतिशत बच्चे आ, आ, बच्चों बच्चे इलाज से वंचित रह जाते हैं जिनको ऐसे सिम्टम्स होते हैं। तो हमें सबको ये मिल के इसके अगेंस्ट एक आ, आ, वो करना है कि अगर किसी भी बच्चे को ऐसी कोई भी सिम्टम या ऐसे कोई भी लक्षण है तो तुरंत वो स्वास्थ्य केंद्र लेके जाएं। कुछ ऐसी चीज़ें मैं और बताना चाहूँगी कि इससे प्रिवेंशन कैसे करना है, इससे हमें बचाव कैसे करना है। तो बहुत इम्पॉर्टेंट एक जानकारी है कि pneumonia का टीकाकरण, जो मुफ्त टीकाकरण हर स्वास्थ्य केंद्र में अवेलेबल है और ये टीकाकरण छः माह छः हफ्ते का बच्चा होता है तब से चालू हो जाता है। तो हर बच्चे को pneumonia का टीकाकरण बहुत ही ज़रूरी है जो लगवाना चाहिए। आ, दो बातें और मैं इसमें आ, बताना चाहूँगी। इसके साथ ब्रेस्ट फीडिंग, जिसे हम लोग कहते हैं स्तनपान, तो एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग छः माह तक अगर बच्चा करता है तो उस वो कुपोषण से बचता है और pneumonia होने का दर भी काफ़ी कम हो जाता है। तीसरी चीज़, नियमित रूप से हाथ धोना। अगर अगर एक बच्चा जो थोड़ा बड़ा बच्चा है जो हाथ धो सकता है, अगर वो नियमित रूप से हाथ धोए तो इससे क्या होगा कि कई तरह के वायरल इन्फेक्शंस से उसको बचाव मिलता है, जो भी एक pneumonia pneumonia का कारण है। तो अगर हम ये सारी कुछ कुछ छोटी छोटी चीज़ें भी कर लें तो हम अपने बच्चों को pneumonia से बचा सकते हैं। धन्यवाद।